मेरे भाव का भी जन्म नॉर्मल डिलिवरी से हुआ, घर में हुआ, मेरी अज्जी ने हम दोनों का जन्म करा है, डॉक्तर को नहीं गुला है, मेरी अज्जी पढ़ी लिखी नहीं थी, दोनों का जन्म उसने आसानी से करा जाए, वो एक ही कारण जाता, तो आपके घर में अग आप उसको नियमित रूप से 15 मिनट, 80 लिए 15 मिनट चलाएं इस प्रियों के लिए, फुर्षों के लिए शरी इश्रम क्या करना है। कुर्षों के लिए शरी इश्रम सबसे आवश्यत है कि आप थोड़ा दिन, अगर चाहते हैं कि स्वस्त संतान हो, तो नागर चलाएं। यह थोड़ा मुश्किल है, तो उनको क्या करना पड़ेगा, नौकरी करते हैं, बैंक में, बीमा कंपणी में, अभी तो हम नागर नहीं चला सकते, तो उसके बराबर का एक दूसरा श्रम है, उसी के जैसा श्रम है, सीडिया चोहना और उतरना, अगर कर सकते हैं, बहुत नहीं कर सकते, तो तीसरा और आखरी श्रम है, जास्ती पैदल चलने, पैदल चलने, एक गिन्मेट 4-5 किलो मीटर पैदल चलने का आगद डाले हैं, हर समय मोटर साइकल के चलने, कार में चलने, तो अच्छा नहीं थोड़ा 47 किलो मीटर पैदल चलने का अफ्यास हो, नहीं तो नागर चलाने का हो, नहीं तो सीविया करने हो, तो पुरुषों के लिए इस तरह का श्रम है, इस तरियों के लिए जाता चलाना, चक्री बनाना, तक्ड़े धोना, ये सब श्रम अगर हम करें, तो संतान आपकी स्वस्थ तंदृष और बहुत तेजस्थी और तफस्थी ह अगर, तो ये नियोजन के कुछ-कुछ काम है, और एक काम करना है हमें नियोजन के लिए, बहुत आवश्चक है वह, और वो नियोजन इस तरह का करना है, कि हमारे जीवन में, वैसे तो ये बात बताना ठीक नहीं, लेकिन फिर भी मैं बताना चाहता, बहुत बार ऐसे तो अच्छा नहीं, काला है, थोड़ा दार्क है, लेकिन हमको हमारी संतान चाहिए, उसका रंग साफ हो, अभी क्या करते हैं, ऐसे बहुत लोग आते, तो मैं कहता हूँ, ये बेकार का बात है, फिर भी वो कहते हैं, नहीं कुछ तो और शब बताओ, तो इसकी और शब ये की ह है, कि जो भी अपने संतान का रंग साफ चाहते हैं, थोड़ा वाइटिश कलर चाहते हैं, रंग उसका अच्छा पेर कलर चाहते हैं, बले उनका रंग अच्छा नहीं है, तो वो नियवित रूप से, इस्प्री और पुरुष हरत का दूद पीते रहना, राक्त्री को जो भी नियवित रूप से पियें, सभी के बच्चे उनसे ज्यादा अच्छे रंग वाले होते हैं, तो ये नियोजन का एक हिस्सा, और एक हिस्सा है, कि आपके बच्चों की बुद्धी कभी भी तेज रहे, तीब्र रहे, मन्ती मन्द ना हो, कभी भी उनकी बुद्धी त तेज रहे, तेज़सी रहे, आईक्यू उनका अच्छा रहे, मती मन्द का कभी दिन आए, तो आप और एक छोटा सा नियोजन करना, और वो नियोजन बस वही है, जो मैं बार बार पहले कह चुका हूँ, दही चूना मिलाके खाते रहना, गाय के दूट का दही बनाना, चां तो मती मन्द का नहीं आए, बच्चों में स्वस्त रहे, तेजस्वी रहे, पपस्वी रहे, सदभावी हों, सद्युचारी हों, इसके लिए कुछ छोटे छोटे नियोजन, और एक छोटा सा नियोजन, वो नियोजन क्या है, नियोजन एकी है, कि हमें अच्छी सुदीर्ग जीवन वाली, पेजस्वी जीवन वाली संतान चाहिए, इस्प्री हो या पुरुष, भुल्गी हो या मूला, संतान पेजस्वी तफस्वी चाहिए, तो एक नियोजन जरूर ध्यान रहतना है, कि हमारे जो पती और पत्मी हैं, वो आपस में जब संसर्क करें, तो पत्मी का मासिक चक्र पूरा होने के बाद, या पत्मी का मासिक चक्र पूरा होने के बाद, या पत्मी का मासिक चक्र शुरू होने वाले दिन से, दस दिन चोड़ कर, पत्मी का मासिक चक्र शुरू होने वाले दिन से, दस दिन बाद, और सत्रे दिन के पहले, या अठारे दिन के पह अंसर्ग कर तो सब्से ज़ादा पत्यस्मी और तफस्formation होगे। पत्मी के मासिध धर्म के शुरू होने वाले दिन को जिनकर दस्वे दिन से अठ torture दिनके बीच का जो समय है, यही सब्से अचा समय है पत्यस्मी और तफस् attain संतान का तो यह 7-8 दिन का समय है। अप इसमें दो तरह के दिन आई गए एक सम होंगे एक विशम होंगे जैसे दसमा दिन सम ग्यारमा विशम बारमा सम तेरमा विशम जो सम दिन है उनने अगर आप संसर्क करेंगे तो 99% पुत्र होगा और विशम वाले दिन में संसर्क करेंगे तो 99% पुत्री होगी एक परसंट इसमें अलागए है और वो कहीं भी होता तो अगर आपको नियोजन करना है कैसा अब व्यसन्मू की वक्सन में कुछ कारी करताओं के पास पुत्री है तो पुत्र चाहिए तो उनके लिए ये माहिती मैं दे रहा और जिनके पास पुत्र है उनको पुत्री चाहिए उनके लिए ये माहिती दे रहा सम दिन में जाएंगे तो पुत्र विशम दिन में जाएंगे तो पुत्र और एक और महिती इसी नियोजन के लिए आप जानते हैं महीने के दो पक्ष होते हैं एक शुकल पक्ष और दूसरा तो जो शुकल पक्ष है इस शुकल पक्ष के दिनों में अगर आप संसर्ग के लिए जाते हैं तो 99% आपके बेटे या बेटी का जिन्म जो होने वाला है वो बहुत प्रतापी तेजस्वी लड़ने इसे जो हमारे देश में भगत्सी उधंसी चंद्रशेकर आजाज ये सब शुक्लपक्ष वाले लोग है शुक्लपक्ष आप तमस्कें जब चंद्रमा नगातार बहुता हुआ होता और क्रश्नपक्ष उसका उन्टा क्रश्नपक्ष में जवाब जाइए तो अच्छे से अच्छे साहितिकार बहग्यानिक बहुत बड़े डॉक्टर इंजीनियर चार्टेड इकाउंटेंट ऐसे बच्चों के जन्म होगा न्यूटन, आइंस्टाइन, जगदीश चंद्र खुराना, हमारे देश के बोस, हमारे देश के ये जो महान लोग साहितिके चेत्र में, विज्ञान के चेत्र में, कला के चेत्र में आगे बढ़े हैं ये सब क्रश्नपक्ष वाले लोग यह च़्गर है उछ्फिबटर है यह चंद्र मा के शरीर पर पलमे वाली ऊर्जात्ाँर आप जानते हैं क्रश्नपक्ष में चंड्र मा नहीं होता और शुखलग्पक्ष में चंड्र मा बहुत तीबर होता चंद्रमा की तीवरता अपनी नहीं है आपको मालूम है चंद्रमा का प्रकाश कहां से आया सूरिशे तो चंद्रमा की तीवरता है तो उसकी अपनी नहीं है सूरिश की तीवरता है तो आप समझ लीजिए शुक्ल पक्ष में सूरिश की तीवरता है तो उस दिन में जो संतान आएगी वो सूर जैसी ही होने वाली है सूर कैसा है? जला के सब को राह कर दो तो ना प्रताथ शत्रवती शिवाज शंबाजी महाराज ये सब ऐसे ही लोग हैं जो शुक्ल पक्षवाले और आपको चंद्रपक्ष में चंद्रपक्ष में सूर का प्रकाश नहीं है चंद्रपक्ष में का प्रकाश है तो उस समय के नियोजन्य जो संतान होगी वो धिमाज वाली होगी शरीर वाली जिसका ब्रेन बहुत चलेगा इंटेलिजेंसी उसकी कंप्यूटर से जैसी उससे भी जादा प्रेज हो दुनिया में सारे दिमाज के काम करने वाले लोग चंद्रपक्ष के पैदा होगी और शरीर से लड़ भिड़कर सामराज इस्थापिश करने वाले लोग शुक्लपक्ष के पैदा होगी तो नियोजन आपको करना है माहिती में दे रा तो आप पै करिए आपके जीवन में क्या चाहिए अब एक संतान आपके पास है मान लो शुक्लपक्ष वाली तो एक चंद्रपक्ष वाली जरूर करना क्योंकि दुनिया में दोनों की जरूरत है खाली लड़ने भिड़ने वाला ही नहीं चाहिए विज्ञान की घोज करने वाला भी चाहिए क्योंकि दोनों से जीवन चलता है शत्रू से रख्षा करने के लिए है और देश को आगे बढ़ने के लिए भी है तो एक संतान शुक्लपक्ष की एक चंद्रपक्ष की ऐसा नियोजन करिए एक संतान सम तारीख वाली दूसरी विशम तारीख वाली ऐसा नियोजन करिए और बाटी के शुरू के नियम जितनी मैंने बताए है वो सब को एक साथ पालन करना इसके आगे और भी बहुत सारे नियम है लेकिन वो इतने बारीख है कि मैं बताऊंगा आपके दिमाग में जाएंगे लिए अभी जितना बताया है इतने पर आप प्रयाश शुरू करें उसके बाद बारीख नियम अगर जानना है तो इस फुस्तक मैंने लिखी है बागवट्च जी के सूत्र पर ती उस तके मैंने लिखी है स्वदेशी चिकित्सा बागवट्च अश्टांग हिरदेयम के आधार पर भागे दो तीन बारीख बाते हैं उन से पहुँ सकते मोटी जितनी बात है वो मैंने आपको बटाए अब इसमें प्रश्य करना है मात्पा गावट्णी के लारों में कहा जाता है कि वो जंशन पॉइंट पे हो जो नहीं सच बात है सच बात ऐसी है कि शुक्लपक्ष खतम हो रहा था जंद्रपक्ष शुरू हो रहा था बीच का एक दिन आता है न 14 दिन इधर निकल गई 14 दिन इधर निकल गई तो बीच वाले दिन होई जो तो दोनों का थोड़ा थोड़ा असर था अमामस्य अब उल्मा के बीच का समय था उसमें गांगी जी का जंद है तो उनके उपर थोड़ा थोड़ा दोनों का असर था लेकिन आप अगर नियोजन करें तो फूरा नियोजन करें उसमें गांदी जी के वारे में तो उनकी आई कहती है कि उनका कुछ नियोजन नहीं था और गांदी जी का जन्म हो गया तो उसमें आधापन था एकदम कायर सबसे पीछे की बेंच को बैठने वाले ऐसे विद्यार थी तो जब उप्रता एक दौर निकल गया तब थोड़ी उनमें तेजस्विता और खोड़ी सी तीब्रता और थोड़ी हिम्मत आई थी लेकिन वो 25 वर्ष निकलने के पाद तो ठीक है मैंने कुछ माहिती आपके समझ में आई है कि तो बहुत अगर आप ये समझ पाएंगे तो बहुत अच्छा है एक बात को मैं सिर्टीट करता हूं इसको हमेशा याद रखेगा कि आपकी संतान अच्छी हो पेजस्वी हो तपस्वी हो तो खान पान में जितने नियम बताएं एक बराबर याद लोनी और खड़ी शक्कर ये रोज खान से लोगी तखान अब समझते हैं खड़ी शक्कर आपको मैं कि लोगी और खड़ी शक्कर रोज खान इस बहुत को खाना पती को भी पती को अब जित मतीमंद और हैंडीकेप जो बच्चे होते हैं वो कहां से आते हैं ज़्यादा तर मतीमंद और हैंडीकेप जो बच्चे होते हैं वो उन पती पती के हैं, उन आईवड़ी के हैं जिनके दोनों के शरीर में कैल्शियम बहुत बहुत कम है उनके बच्चे मतीमंद होने ही वादे हैं, उनके बच्चे हैंडीकेप होने ही वादे हैं, पती के शरीर में कैल्शियम कम हो, पती के शरीर में कैल्शियम कम हो, जरूर बच्चे ऐसे होंगे, जो मतीमंद होंगे और शरीर से विकलाम हो, तो ध्यान रखिए इसका, कैल्शियम कंना हो शरीर में तो आफ बोलेगे क्या इसका टेस्ट होता है कैल似य insec टेस्ट कराको कि एककर की August जुट तेर्षां की मात्रां पता लगा सकते हैं बाजारं में जो तैफैलोगी के डाक्टर है वो केशशों केस करते हैं त्धिक ज्यादा prow рचा नहिに हैं 50% यद habits बहुत ज्यादा कुछ नहीं बहुत ज्यादा महाराश्रु में कुंकन अकेला एक बैड़ित है जहांके बहुत फीब्र गुजी के दच्चे होते हैं उसका कारण है और कुंकन बैड़ित के सभी बच्चों की आखें दुनिया में सबसे सुंदर है किसी कि सुंदर आखें नहीं है जो कुंकन पठी के बच्चों की आखें उसका कारण में बताता है कुंकन पठी के बच्चे आजानके कुंकनस जिनको हम कहते हैं मराधी में कुंक इनका जब IQ टेस्ट होता है ना दुनिया के सारी देश अमेरिका जर्मनी जापान दुनिया के देशों में इनकी IQ सबसे हुची कारण पूछो आप कारण उसका एक है कि कोकन पच्ची की जो मिट्टी है ना वो उसकी विशेश्टा है कोकन की मिट्टी आप देखो लाल रंगी है देखा है लाल रंगी मिट्टी है लाल रंगी मिट्टी में जो धान मुक्तम होता है उसमें केल्शम और आईरन सबसे जादा सबसे ज़ादा दुनिया में इतना केल्शियम और आईरन किसी मिट्टी में नहीं है जो लाल मिट्टी में होता है अब केल्शियम और आईरन हर चीज में ज़ादा होगा कौकन का आम होगा ना आम उसमें भी केल्शियम आईरन है कोंकन का धान उसमें भी कैलिशम आईरन है, कोंकन की डाल होगी उसमें भी कैलिशम आईरन है, कोंकन की जवारी होगी उसमें भी कैलिशम आईरन, तो ये कैलिशम और आईरन से भरपूर जो कुछ वो खाते हैं, उसका परिणा, नहीं मचली का इसे तो, मचली तो और भी लोग मचली का इस से कोई संब्ध निदी अब हसे र City में होने वाद से लाज विटी जुनियमें यहां भी मिलेगी उसमें घड़पूर कैल्शयम और आईरं रेंइ और कोउकन की उस्चीं मे आईरं सबसे जादा है इसलिए वहां की संता ने जुनिया में सबसे तीग रुबुद्धी माने जाए तो ये बात समझा आई कूंकन की से तो आप कहेंगे हम भी कूंकन में रहें लगिए लेकिन आप में परिवर्तन आएगा दो जनरेशन के बाहर अभी तुरंट नहीं आएगा दो जनरेशन आपकी निकल जाएंगी धर्ड जनरेशन में ये परिवर्तन आजाए अगर कूंकन में आप रहते हैं अब आप देखिए इनका तो सवाल और भी अच्छा है कि कूंकन में हम नहीं रह सकते कूंकन को अपने घर में ला सकते मतलब ये है कि ऐसा धान निखाएं जिसमें आईरन और केल्शियम जादा हो तो वो आपके घर में भी होगा तो ऐसा धान निखाएं जिसमें केल्शियम और आईरन जादा हो अब केल्शियम और आईरन का धान्य जादा होगा तभी संभग है कि जो धान्मी को उस्पन्म करने में यूरिया डियेपी ना डाला गया है तभी वो संबद है तो बिना यूरिया बिना डियेपी का धान्मी पहदा करिए तीन बरस तक चौथे बरस से आप खाना शुरू करिए तो आपने फोंका आ जाएगा पूरा तो नहीं आएगा लेकिन थोड़ा तो आएगा थोड़े बहतर तो आप गांगे और आपकी संताने आप से बहतर गए ठीक है अभी एक सवाल मुझे पूछा गया हम जब विवाह करते ना विवाह तो विवाह करते समय कुछ मिलान किया जाता है नाडी का मिलान करते हैं गोत्र का मिलान करते हैं आप जानते हैं क्यों करते हैं नहीं वाले कोई लोग तो कहते हैं कि ये बुवा वाजी है कुछ लोग ऐसा कहते हैं कि नाडी का मिलान करना गोत्र का मिलान करना ये बखवास है इसका कोई परट ने परता लेकिन इसका परट बहुत गहरा है यह साइंटिफिक बात है बात ऐसी है कि हम जब गोत्र और नाडी का मिलान करते हैं तो इस बात को ध्यान करते हैं जिस DNA एक ही ना हो ऐसे इस्त्री पुरुष की शादी ना हो एक ही DNA ग्रूप वालों की शादियां अगर हो गई तो जिन्दजी बर संतान का त्राप रहेगा एक ही DNA ग्रूप में DNA की ग्रूप है और वो ग्रूप अगर एक ही जैसे हैं नजबीक नजबीक का बहुत अंतर नहीं है उनने आपस में शादियां होई तो एक तो संतान होगी नहीं हो भी भई то मटीमंढ होगी विकलांग होगी कंजोर होगी खुद्धी से विलकुल कंजोर होगी शरीर से कंजोर होगी और संतान जीवित नहीं रहेगी ज्यादा दिन जन्दी मरेगी अगर एकी ब्लड गुरुप के नजबीक वालों की शाधियां होगे तो जब हम नाड़ी और गोत्र देखते हैं तो उसका इसी बात का भ्यान रखते हैं एकी नाड़ी और एकी गोत्र में शाधी इसलिए नहीं करते हैं ताकि DNA एक ना हो DNA एक होने के चांसिस तभी है जब नाड़ी एक हो और गोत्र एक हो तो 100% ब्लड गुरुप एक हो जाता है इसलिए यो भ्यान रखता जाता है तो हमारे बुजर्बों ने एक परंपरा बनाई विवाह करने के पहले नाड़ी का मिलान करना गोत्र का मिलान करना वो परंपरा बहुत साइंसिस है अगर उसका ब्यान रख्के आप शादियां करते हैं तो आपकी संतान अच्ची होगी नहीं ब्यान रख्था है तो बहुत तष्मिए ऑद आजकल हमारी देश में क्या हुआ है प्रेम विवा बहुत होने लगे, लब मैरेजिस होने लगे, उसमें ये कोई र्यान रखता नहीं, ना नाडी का, ना गोश्य का, और सब लोगों को ये त्रास है, वो आगे हैं मेरे पार, ज़्यादा तर प्रेम विवा वाले एक संतान नहीं हो रही है, ददद साल से परिशा फिर मैं कहता हूं जरा ब्लड चेक करो, तो ब्लड चेक करते हैं तो पता चला एक ही दोनों का ब्लड ग्रूप है, तो हो ये नहीं सकती संतान, कितनी भी कोशिक कर, तम मैं उनको कहता, कि आपको संतान का सुख नहीं, तो कहते हमने क्या पाप किया था, तो मैंने का आपने पाप आप ये ही किया था फ्रेज्वा है यहीं पाप आप ने किया अगर नाडी कोत्र कज्ञान जटके करते तो यह मैंनिक होथा कि माने इसका क्या है माने इसका parece सेdon Fam अगर हम प्रेम निगाहवी करते हैं, तो इस बाद का ज्यान रखते हैं। अगर इस बाद का ज्यान आप नहीं रखते, तो आपको भरुष्य में बहुत तक्लिफन आएंगी। तब प्रेम तो छूठ जाएगा, विवार जो है विसकता हुआ जाएगा। यह जो प्रेम है न, यह जादा दिन तिकता विटता नहीं है, क्योंकि यह आवेग जैसा होता है। यह इंपल्स है, एक कुछ खास तरह का हार्मोन हमारे माइन में बनता है। उसका नाम है डोपामाइन, और डोपामाइन एक हपेला हार्मोन है, जो थोड़ी देर ही तिकता है। तो प्रेम भी डोपामाइन का असर है, थोड़ी देर तिकता है। उसके बाद खतम हो जाता है। इस्त्री में भी पुरुष हो और जब प्रेम खतम हो जाता है तब जीवन में अस्ली संघर शुरू होता है अस्ली और वो इतना ख़राब संघर होता है कि कोई देख कोई सब्सक्राइब थोड़े दिन पहले तक दोनों एक दूसरे के लिए मरने के तयारी में हैं और डोपामाइन खतम होते ही एक दूसरे को मार डालने की तयारी एक दिन पहले तक या दो दिन पहले तक या पाँच दस दिन पहले तक किसी इस्क्री को उसका पुरुष और किसी पुरुष को उसकी इस्क्री दुनिया का सबसे सुन्दर इससे ज़्यादा सुन्दर तो होई नहीं सकता और 5-6 दिन के बाद ही दुनिया का सबसे पुरूप चहरा वो ही है जो उसकी अपनी इस्तरी है या उसका अपना पती है यह सारा ठेल डूपामाइन का है तो फ्रेम तो फिवा जो होते हैं न इन्न मैंने अख सअर देखा कि विवा होते ही प्रेम धोड़े दिनने प7वर शाथ है खाली बिवार रह जाता है मैंट है और वह ऐसी जिसकती है जैसे एकटांक आद्मी विशकत cultiv को आप कि जीवन में कोई फैसला करें तो किसी आवेग में ना करें मेरा यह कुछना एक डॉक्टर की लाते मैं आपको समादोंगा कि कभी भी जब आपके मनमें इंपल्स बहुत जादा हों तो कोई फैसला मज करिये तो कि फैसले के गलत होने की सक्षेता सबसे ना है इम्पश बहूत है तो य है तो एक बात रहएahren दवता हमोन बहुत है और यह हर्मोन है विवेग को खतं कर देता, विवेग काम करेगा है विवेग काम नहीं करेगा फैसला गलप होगा पैसला गलग होगा, जीवन भर आप पच्टा नहीं है, कि हमने एक समय पे छोटा सा गलग पैसला किया, उसका दूश परिणाम जीवन भर भुगत ना पड़ा, तो ये आप मत करिएगा, प्रेम करिए, लेकिन विवाह करने से पहले इन बातों का ध्यान दखे, मैं ये नहीं क अब ख़तर है, उसको ध्यान रखिए, आपकी संतान के विश्ण में सोचकर, देश और समाज और भर्म के विश्ण में सोचकर, ठीज़े, अभी एक दो प्रश्न आ गए, अनि आम समूलगा फन एक दम धाले ले, तेकर सकाई में, प्रवा, दो अगंचर रखते गए, तेकर तो आप exception में हैं, अफवाद में, दुनिया में सभी नियों के अफवाद होते हैं न, मैंने आपको हर बार बोला, 99%, एक परसेंट जो तो थोड़ा, वो exceptions के लिए थोड़ा, जी, ठीक है, एक परसेंट में exception में बहुत सारी cases हो सकते हैं, जैसे करोड़ों शादिया हो रही है उन में से हजार एक परसेंट से कम बैठता है, वो हो सकता है। दक्षन की दिशा में रक्षे सोई, साउस में, ये भी नियोजन का एक पिस्टा है। हाँ, जब आपको ब्रह्मचरी पालन करना है, तो पूर्व में सिर करके सोई, और जब आपको संतान के लिए धीवन बिताना है, तो दक्षन में सिर करके सोई। और कोई प्राश्न है? अब देखिए विध्यान की माहिती के लिए मुझे पत्र लिखते आए। हमारे शरीर में प्रोमोजोम्स होते हैं, जिनको हम गों सूतर कहते हैं, एक्स और वाई। तो एक्स और वाई जो प्रोमोजोम्स हैं, उसके बारे में एक मूती माहिती आप सभी को है। एक्स और भाई अगर आपस में मिलेंगे तो हमेशा फुत्र होगा लर्खा होगा एक्स और एक्स मिलेंगे तो हमेशा बेटी होगी लर्खी होगी यह मोटी सी माइटी अब इसमें सम रात्री का क्या संबंद है मैंने बोला न, हमारी पत्ती के या इस्त्री के मासिक चक्र के शुरू होने के दिन से दसमा दिन सम, ग्यारमा दिन विसम, पारमा दिन सम, तेरमा दिन विसम तो ये सम विशम का गुरुपुत्र के साथ कोई संबंद है? हाँ, संबंद है जब सम दिन होता है तो उस दिन पुरुष का जो क्रोमोजोम्स है इस तरी में तो दो X ही होते हैं पुरुष में X और Y दोनों होते हैं तो पुरुष का जो Y क्रोमोजोम्स है वो बहुत पॉर्फुल होता है सम वाले दिन कर इसलिए फुत्र होने की सक्षेता सबसे जादा और विशंपाले दिन पर X-Chromosomes बहुत पौरफल होता पुरुष्टा इसलिए बेती या फुत्री होने की सक्षेता सबसे जादा वो पुराने भुदूर्ग हैं वो बहुत सारे परक नियम पालब करना से स्वयंपाथ घर में जाना स्वयंपाथ नहीं करना भोजन नहीं बनाना ऐसे करना वईसे करना वगरा हो इसके पीछे का सांग इसके है, इसके पीछे कुछ खास बात नहीं है, बेटी बात है, कि जब इस्त्री को मासिक पाड़ी शुरू होती है, तो उसके पूरे महिये का सबसे महतुपूर समय वो है, सबसे महतुपूर का समय है, और मैं विज्ञान की महती आपको एक देना चाहत को सम सब्से महतफपूर हैं सबसे पवित्रभी ऊसमें होता क्या है कि स्च्री के शरीब का घरभाशय ہے वो अपने कोह स्वक्ष कर रहा है और मासितां के लिए तैयारी कर रहा है तो इससे ज़्यादा पवित्र और अच्छा तो कुछ के नहीं, किसी भी इसकी पवित्रता सबसे ज़्यादा उनी जिनों में होती है, जब वो मासित पाव्री में होती है और पुरुष के बारे में मैं एक ज्ञानकारी देता हूँ, जो गुरुसूत्र के आधार पर है और साइंस के आधार पर है कि पुरुष सुभाव से अपवित्र होता है इसलिए आप नसिये मत ये सच है पुरुष जो है सुभाव से चरिप्र से बाई नेचर बाई करेक्टर अपवित्र होता है इन प्योर जिसको कपो उसमें पवित्रता ज्यादा में है इसलिए आपको हिरानी होगी भारत में बहुत सारे ऐसे देवस्थान है जहां पर पुरुष को जाने की अमुमती नहीं है वो ये कहते हैं कि आपको देवस्थान में फूजा करनी है अपनी पत्नी को लेकर आप मैं बहुत सारे देवस्थान में नहीं जा सकता मेरे साथ ये गुरुगटना हो चुकी है केरल में, कमिल नाडू में अंधरा में ऐसे बहुत मंदिर है मैं अंदर गया, गर्णुग्रे में पूजा उसमें रोग दिया पहले तो रोग दिया ये वस्त्र उतारो, तो मैंने का ठीचे उतारता फिर दोती पहनो दोती मैंने लुंगी पहनो मैं वो भी पहन गया फिर उसमें पुछा आपका विवा हुआ मैंने का नहीं हुआ तो आप अंदर नहीं जा सकता मैं पुछा भाई क्यों नहीं जा सकता उसमें का आप पवित्र में तो पहरी बार मेरे जीवन में मैंने सोचना शुरू किया फिर मैं फवित्र नहीं है तो बाद मैं में वहाँ से लोट आया तो मेरे जो बहुत सीमेर गुरू हैं जिनोंने मुझे चिकित्सा और ये सब सिखा रहा है क्योंकि मैं तो टेक्नालोधी का आद्मी हो लेकिन चिकित्सा मैंने सीखी तो जिन गुरूों में मुझे सिखाया मैंने उनके सामने ये प्रशन किया कि मंदिर का पुजारी कहता है मैं पवित्र नहीं है पवित्र तब होता हूँ जब मेरा गुमा होता है तो मेरे जो सबसे बड़े गुरू थे उन्होंने कहा कि पवित्रता इस्तरी में ही होती है पुरुष में नहीं होती है और उसका कारण ये है कि हर महीने उसका शरीर अपने पुराने कच्रे को मिकाल कर नया धारन करता है पुरुष में ये नहीं होता है इसलिए मासिक पाड़ी के दिनों का जो समय है वो सबसे पवित्र है इसलिए कहा ये गया है कि इस पवित्र समय को भाल्टू के काम ना बरबात में करना फाल्तु का काम क्या जर्म पाक करना रोज होता ही है उन चार पास दिनों है जादा से जादा क्या करना ऐसा काम करना जो पवित्र भी है जैसे इश्वर का भ्राम करना बजन करना मन में थोड़ा सा संबाद करना अपने से इश्वर से इसके लिए फोड़े फाल्तु कामों से स जो सामन निकाम है वो उन चार-पांच दिनों नहीं करना। अब हुआ क्या? हमारे घर वालों ने इसका इंटर्पडेशन उल्टा कर दिया। इसका इंटर्पडेशन क्या कर दिया? यह खराब है, यह पौवित्र है, वहाँ कोने में रख जाओ, किसी को चूना नहीं, किसी को ये करना नहीं, ये फाल्पू बाते हैं, हमारे घर में घुट जाएं। क्योंकि हमने घिज्ञान को छोड़ दिया, खाली परंपरा को ले लिए। तो मेरा आपको ये कहना है, कि मासिख पाड़ी के जो भी 4-5 दिन हैं, वो सबसे नहत्व के दिन हैं, सबसे पजित्र दिन हैं, उनमें सबसे अच्छा काम करना से हैं। तो जो काम आपके नॉर्ब के ध्यान का समय, आपके प्रानायान का समय, आपके साधना के समय में लगए। इसके लिए वो समय थोड़ा खाली रखें। और पुरुष को कहा गया है, कि वो परेशान ना करें, अपनी पत्नी को और इस्त्री को उपने गुमाना। जोगी मैंने कहा ना, संयम इस्त्री ही पालती है, पुरुष के बस की बात नहीं हो, तो अक्सर पुरुष के संयम दूखते हैं, तो वो उन दिनों में तो संयम को कच्छोरता से पालन करें। ऐसा हमारे आईरुबेट में मिलबेश किया है। तो मासिप पारी के समय, सीना नहीं, पिरोदा नहीं, ये काम नहीं करन इसके पीछे का अर्थ एकी है, कि आपका ये समय बचाकर थोड़ा ध्यान, थोड़ा प्रायाम, थोड़ी समाधी की इस्तिती में रहना। चार पालती है, सामोहिक और सार्जनिक जो परिवार के साथ करते हैं। लेकिन शास्त्रों में ये कहा गया है, कि इस्त्रियों को उन इसके लिए तो बाकी 25 में नहीं, वो तो मरना खटना है, ये 5 दिन तो उसके अपने हैं, इसके लिए वो उसको कहा गया। इसके लिए ही रखना है, ज्यादा काम नहीं करते हैं। नहीं ऐसा कुछा है, किसी भी वेद में ऐसा नहीं है। बिलकुल श्लोक बोल सकते हैं, मंत्र बोल सकते हैं, वेद मंत्र बोल सकते हैं, ऐसा कहीं कोई विवेद हैं। पूरे रिगवेद में नहीं हैं, साम वेद में थो नून आखने सब्सक्राहर ने सब्सक्राइब और निए ऐस बात छुप सर्थ क्या आको प्रणयाम अिप्राब्थन आइस समबाब मेटने कर questa दज्ञान इतना ही रखना है कि जोंकि उन दिनों में हील बढ़ी हुई है हील बढ़े हुए में होने के कारण ब्लेट प्रेशर बढ़ा हुआ है बीपी बढ़े हुए के कारण काम नहीं करना अच्छा होता है आराम करना ही अच्छा होता है इतनी बात सहंग में आई गरगादान होने के बाद बहुत बहुत सावधानी से अपने जीवन को आगे बढ़ाना है आपकी एक छोटी सी असावधानी जीवन भरकी आपकी जो महनत है उसको बेकार कर सके इसलिए गरगादान होने के बाद बराबर घ्रान रखना है एक बाद का वो ये कि आपका भोजन आपका जेवन अच्छा होते ही जाना चाहिए गरगादान के पहले तो अच्छा है ही होने के बाद तो और भी अच्छा होना है तो अच्छा होने से मतलब क्या है दूद, ता, दही, लोनी, तूप ये भरपूर खाना है बिल्कुल सिल्टा मत करें उसके बाद कखला होने का भी बता जूँगा मैं गरभादान होने के पहले का जो नियोजन मैंने बताया बाद का भी उतना ही जरूरी है आपको इस बाद का ध्यान रखना है कि गरभादान होने के बाद दूद, तूप, लोनी, दही, ताठ ये भरपूर खाना है और हमेशा याग रखना है गाय का खाना है तूप तो जितना खाएं उतना अच्छा फिर आपके मन में आएगा बजन बढ़ेगा बिल्कुल चिंता मत करिए गाय के तूप से कभी किसी का बजन नहीं बढ़ता बजन बढ़ता है मशी के तूप से मैं बारबार कह रहा हूँ गाय का तूप खाना है मशी का नहीं खाना बजन नहीं बढ़े गायटा दूट मशीका में पीना गायटा पीना तो भी दजन में गड़े तो तूट दूट रही लोनी ताथ ली मक्कन ये सब खाए दूसरा भरपूर केल्शियम आपके शरीर में रहे क्योंकि आपको और आपके बच्चे को दोनों को डबल केल्शियम अफ्ट रहे तो चूने की माक्तरा लगातार खाती रहनी है बढ़ाब ये तो और ही अच्छा है रही में पाक में चूना बढ़ावत खाते रहना है केला भरपूर खाते रहना है क्योंकि केले में भरपूर केल्शियम है पुटाने शेला भरपूर खाते रहना है दोनों में कैल्शियम है, तिल खाते रहना है, उसमें बहुर्पूर कैल्शियम है ये आप छोड़ को ये किसी शाम और दिनर, शाम को पांट-छे बजे के आस्पास होना ही चाहिए लंच दस बजे, दिनर शाम के पांट-छे बजे बीच में अगर भूख लगे, तो जूस पीना, फल खाना, फुटाने खाना, शेगा खाना, गुड़ खाना, तिल पट्टी खाना, गुड़ पट्टी खाना, बीच में और शुबह साम भोजन बर पेड़, नव दस बजे सुबह, पांट-छे बजे शाम को एक भोजन से दूसरे के भी आठ ताक का अंतर, गर्ववती आई के लिए, और दूसरा एक ध्यान बर ये रखना है, कि पहले महिने से साथमे महिने तक थोड़ा-थोड़ा श्रम करते रहना, श्रम मैंने बताया, पत्टी को कुछ मान से प्रास नहीं, प्रैस आभी, किसी द अगरा मान से प्रास नहीं को, क्योंकि उसका सबसे जाला दूसरा होता है, तो बनका आपको प्रास में होना, अब इसकी दिम्यदारी पूरे परिवार को लेनी है, परिवार के दूसरे सबस्रियों को उसकी दिम्यदा भी लेनी पड़ेगी, कि आई के साहत ऐसका कुछ ना ह यह उसको मान से प्रास नहीं हो, जैसे हरे व्यत्ती को इस्त्री हो या कुछ, कुछ चीजा पसंद है, कुछ ना पसंद होता है ना, सबके जीवन में होता है, चोबे बच्चे को कि यह पसंद है, यह ना पसंद है, यह पसंद है, तो आई को जो चीज ना पसंद है, वो उत पुपने दियों में नहीं हो जिसे लिए गए गए अब इसकी एक सुष्टी बना तो यह जी इक नाम बतल करें तो ना हो क्योंकि नाम पजन वाली जीन होगी तो मानसिक ट्राथ रगा और उसका दुपर्णा मारी तो दिन्मा होगा उसले जागा बच्चे को होगा और बार बार मानसिक ट्राथ अगर बच्चिय को आप में डिया तो जब पएदा होकर आएगा तो जिन्तली भर आको द्रास्ट देगा यसा जिंदली भर आई और बाबा रोलते हाँ बहुत बार बच्चे आपने लेगा आई दावा को रोलाते हैं। यह वही बच्चे है जो गर्व कें अपनी आई के पेश्मे थे। और आई को माने सिस्टा अप हुआ, उसके लागा बच्चे को हुआ। तो वह पूरा बचला वेका उंका है। तो आई बहुत के हैं, और उनका हमें पूटर इसका था, जो ऐसा हमारा वेता हुआ, तो मैं उसको याद दिलातों की याद करो, तुम्हें घर्भार से के सनने जवर्जित आप क्या क्या चाहत दिया, तो उनको याद नहीं आता, फिर खोड़ खोड़ के याद बिलाते हैं, तो इस बात का आध हमें, आई वो स्टूर ग्रेंट के सामने नहीं आता, लेकिन हमारे हम कुछ काटो माद, खिलो माद, सो माद, ये विन पत्नी को तकी लिए, तो एक जर्णल उपतर इसका में नहीं दे सकता, इसलिए आप देखी के प्रूप से मिले, नहीं तो मेरा नाम पता लिख ले, मुझे खत लिखू या इमेल करे, विस्तार से आपकी माहि कोई आपकी मुझे दें, तो विस्तार से ही मैं समच के कोई आउशद बता सकता, अभी जितना दिशय हुआ, इसके बारे में सबाद, गरगोपात हो गया, अब क्या हुआ, इसका सीधा सा कारण है, कि गरभाश्यकी जो थैली है ना पिश्वी, वो कमजोर है, इसका ये की उ अचानक से गरगोपात हो सकता है, क्योंकि बच्चे का वजन जैसे ही बरता है, वो थैली उसको समान नहीं सकती, तो गरगोपात हो, तो ऐसी स्थिती में, आई के गरभाश्यकी पिश्वी मजबूत हो, उसके लिए आउसक देना चोईए है, और उसकी आउसक बहुत है, अचानक से लेकर सपत आखरी दिन तक आई को एक बात का ध्यान रखना चाहिए, कि वो हमेशा अपने बारे में, अपने बच्चे के बारे में जो भिचार करें, वो पॉजितिव हो, पॉजितिव माने सकारात्मत हो, निगेटिव कुछ भी ना सोच, जैसे मन में ऐसा विचार ना है, तता ने ये बच्चा विखलांग तो नहीं होगा, तता ने ये मन्द बुद्धी तो नहीं होगा, तता ने ये कमजोर तो नहीं होगा, तता ने ऐसा तो नहीं होगा, ये विचार बिलिकुल नहीं कर, आप इसके positive विचार कर, ये मन गुद्धी नहीं होगा, ऐसा करने की बजाए, ऐसा विचार करना ये तेजस्वी होगा, ये तपस्वी होगा, ये बल्शाली होगा, ये दीर्ग गुद्धी वाला होगा, सुदीर्ग जन्म वाला होगा, सतत इस त आपके मैं में चुकर जैसा विचार आप आप करते हैं उसी तरह के हार्मों शरीर में बरनते हैं और वही हार्मों उस बच्चे के लिए पोशन का काम करते। तो आप अगर positive thinking करते हैं तो बच्चे पर उसका बहुत गहरा असर होता और वो गहरा असर उस बच्चे को घर्व में ही बनाना शुरू कर देगा आपने वो अभिमन्यों की कहानी पढ़ी है और अपने सुनी भी है उसकी आई जादातर ऐसी ही विचार करती है युद्द के बारे में युद्द के दियू के बारे में उसकी रचना के बारे में और कौर्वों को परास्त करने के बारे में और अगर वो आई बार बार ऐसा ही तो अभिम्नी जन्म से ही वैसा है ऐसे छत्रपती शुवाजी महराज के बारे मैं उनकी आई रातित एक विचार करती है कि मुख्लों से अपनी सक्ता कैसे वापस ले ले अपना स्वरात के कैसे इस्थाफिश करना मेरा जो आने वाला पुत्र है वो यही काम करना है उसको ऐसा ही तो वो आई के सोचने का असर है कि छत्रवती शिवाजी जनम से वैसे है राना प्रताथ की आई की भी यही कहानी राना प्रताथ की आई के समय में क्या है अकवर ने पूरा राजी छीन लिया उनका राजिस्थान का तो राणा प्रताग की आई भी राग के लिए ही सोच रहे है कि मेरा बेटा आएगा तो इस राजी को भुगनों से वापस लेगा तो राणा प्रताग वैसे है तो अभिमंदी की कहानी हो, राणा प्रताग की कहानी हो हमारे शत्रपती शिवाजी की कहानी हो या बगत सिंग की कहानी हूँ बगत सिंग की आई ने लिखा है कि वो जब बगत सिंग गर्भूने है तो बारबर इनकी आई सोचती है अन्देज भारत से क्यों नहीं जाते हैं इनको भगाना ही चाहिए इनका राजी खतम होना ही चाहिए तो बड़क्षी जनन से दखता है तो जितनी भी आई ऐसा आई ऐसा सोचती है विचार करती हैं चिंतम करती हैं तो वैसा ही बच्छे का समस्कार तीसरे महिने से शुरू हो जाएगा जैसे जैसे ब्रेंड डाउलप होता है वैसे वैसे वो उसके ब्रेंड पर बिल्कुल प्रिंट होता जाता है ऐसे समझे जैसे कंप्यूटर में हम लिट्के फोल देते हैं वैसा ही उसके माइंड प्रिंट हो जाता तो आपको ऐसे ही चिंतन और विचार करना और आपको ये तरह करना है कि आपको आपका बेटा या बेटी का इसा होना जैसा होना जैसा सटत विचार करें आप अगर विचार करेंगे तो उसका फूरा असर उसके पर आजे तो Auch पॉजिटिव धिंकिंग दूसरा पॉजिटिव धिंकिंग के लिए सौत्धियाए बहुत आपस्षक है बिना स्वाधियाई के positive thinking नहीं होती तो स्वाधियाई करिए और स्वाधियाई ऐसी पुस्टकों का करिए जो इसमें मदद करें अब ऐसी पुस्टक यह बहुत हैं सतोगती शिवाजी महराष्ट की जीवनी है राहा प्रताफ की जीवनी है समर्ग गुरु रामदास की जीवनी है जासिरानी लख्षूगाई की जीवनी है इन सक्ता सतक साहित्य का अध्यन आप करते रहे ज्यानेश्वरी है आपकी जीता है बगवत जीता है रामचरित मानस है रामायन है इन सक्ता सतक अध्यात और अध्यन करते रहे तो positive thinking के लिए स् तो पूरा असर आपके बेते और बेटी पर आने वाला है, वो कोई भी हो, बेती हो या बेटा हो, पूरा इंप्रिंट उसके माइन के होगा, और जब वो बड़ा होगा, तो आपको ये कहना नहीं पड़ेगा, करना नहीं पड़ेगा, वो खुद सही करे या करेगी, कई बार आपको वो खुद लेते जाएगा या जाएगी, ये काम करना, ये काम करना, ये काम करना, तो इस तरह का ध्यान हमें रखना है, और गाओं के परिवार के समाज के लोगों को ये ध्यान रखना है, ये आई को ये positive thinking रहे और उसका स्वाध्याय अच्छा होता रहे, तो उसके पास पुस्तक लाने के लिए फुर्सत नहीं है, या पैसा नहीं है, या पुस्तक लाना नहीं चाहता, तो फिर गड़वर होगी, तो वो सहयो, सहका, सभी का होगा, तभी ये है, एक अच्छा बेटा या बेटी समाज की सब की जरूरत है, तो सब को उसकी जिम्मेदारी ले प्रोस के रहने वाले प्रोसीों की ही जिम्मेदारी है, कि वो ऐसा माहूल बना के रखते हैं, ताकि उस माहूल का असर उस बच्चे पर हो, तो स्वाध्याई नियमित करना, थाजिति ठेंकिंग लगातार करते रहना, खान पान का बराबर भ्यान रखना, थोड़ा अपने शरीर श्रम का घ्यान रखना, और आराम समय से, खानतान समय से, ये बिल्कुल नियमित रखना, इतनी चीज़ों का घ्यान रखेंगे, तो जो भी बेटा या बेटी होगा, दिलिवरी नॉर्मन होगी, ज्यादा सीजर करने की आभश्यक्ता नहीं पड़ेगी, कोई कॉम्प खानतान में जो मैंने बोला चूना और दढ़ी खाते रहें, दूद और तूप रात को पीते रहें, कभी भी सीजर करने की आवश्यक्ता नहीं पड़ेगी, और जो आपने से किसी को भी ऐसी कंडिशन आजा है, कि दॉक्तर बोले नहीं सीजर करना ही पड़ेगा, तो आप एक बार मुझे पहले फोन कर लेना, मैंने नंबर आपको दे दिया है, होमियोपैजी में ऐसी बहुत आउशबी है, जो सभी कॉम्प्लिकेशन को खतन करके नौर्बल डेडिवरी कराते हैं, बहुत आउशबी, तो उनका उप्योग आप कर पाएंगे, एक आउशबी में आ कापड में उसको छानना, फिल्टर करें, फिल्टर करके जो रस है, वो आई को पिलाना, कब पिलाना, डिलीवरी के काहिं कर, जब डॉक्टर कहता है, कि सीजर करना ही पड़ेगा, नौर्मन डिलीवरी होगी नहीं, उस समय के, 50 ग्राम शेन, 50 ग्राम मूंट्र, दोनों मिला कापड में शान कर, आई को पीने को बेना, और आई को कहना, एक बार में पीना, तीन बार में पीना, एक बार थोड़ा पिया, फिर धोड़ी देर के बाद दुबारा, फिर धोड़ी देर के बार, तीन बार पीने के बार, आई को डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत कूँ पड़ेगी, ज्यादा दर्द होगा नहीं, बच्चा आपने आप गर्धाशों के बाहर आखे, ये आप खुद कर सकते हैं, बाकी होगियों करती आउशदी के लिए आप खुद नहीं कर पाएंगे, इसलिए जरूरत पढ़ने पर आप खोल कर लेंगे, ठीक है, अब आगे एक बात के हैं, कि गर्भू पूरा हुआ, बच्चे का जन्म हुआ, अब आपको कुछ और चीजों का ध्याद रहता, बच्चा बड़ा हो रहा है, तो तीन बाते हमेशा याद रहें, पहली बात ये, कि वो बोल नहीं सकता, क्योंकि उसके पास भाषा के शब्द कम है, लेकिन इंटेलिजेंट आप से ज़्यादा है, हरे बच्चा जो जन्म लेता है, और पाच वर्ष तक उसकी इंटेलिजेंसी हमेशा आई वडिल से ज़्यादा है, बस इतना ही है आपने और उसमें अंतर है, कि उसको बोलने के शब्द नहीं है, आप बोल पाते हैं, वो बोल नहीं पाता, इंटेलिजेंसी उसकी बहुत, और उसकी इतना इंटेलिजेंसी है, कि वो इशारे से आपको सब समझा सकता, ये ज़से, ये नहीं चाहिए, ऐसा करना, वैसा नहीं करना, वो बरावर बताएगा, आपको बहुत बार समझ में नहीं आएगा, वो आपका हाथ पकड़ के लेके जाए आपने कही बार देखा ना घर में कुछ खाने की वस्कु है अभी उसको चाहिए तो बोल नहीं सकता तो हाथ पकड़के वहां लेके जाएगा और बोलेगा ये दो कुछ आप दे दो तो कुछ हो जाएगा तो इंटेलिगेंसी है प्रेजेंस ऑफ माइंड उसमे हैं बस बोलने के लिए शब्द नहीं है तो कि शब्द सीखने से आते हैं शब्द जो है न वो इंटेलिगेंसी का पार्ट नहीं है शब्द जो है प्रेक्सिस का पार्ट है इंटेलिगेंसी और प्रेक्सिस में अंतर है प्रेक्सिस करने से आप सीखते हैं लेकिन आप उसके सामने कमजोर पड़े। जैसे वो कुछ पूछता है। छोटा बच्चा पूछेगा। वो पूछेगा ये क्या है। तो आप बोलेंगे ये जार है। ये जार का ये पान हरा क्यों है। और आपको माहिती रें। पीट है। तो आप उसको बोलें चुप। क्या माहिती रें। इसको बाइन नहीं है। जार का पान हरा ही होता है। अब बाबा को माहिती रें। तो बाबा उसको करते चुप। ये मत करें। ये आपमें अगर किया तो थोड़े दिन के बाद वो आपको चुप करेगा उसको ये कहना कि मुझे इसकी माहिती नहीं है इमांदारी से कर और मैं कर ये माहिती कहीं से लेके फिर बोलूगा तब तो बात बैठेगी और अगर आपने उसको डांटना शुरू किया तो बहुत प्रास हो जाए वो बेटा या बेटी आपके हाथ से निकल जा तो कभी भी उसको पांच वरस तक तो डांटना नहीं भूलतो ना तो बहुत सारे ऐसे सवाल करेगा जो आपके लिए एपसर्ड है एपसर्ड माने बिलकुल भाल तुके है लेकिन उसके लिये बहुत नहीं होगा वो बहुत सवाल हो सकते कुछ के हो सकते वो पूछेगा ये सूरी का रंग लाल क्यों है अब याप बताओ उसको ये चंद्रमा सफेग क्यों है ये तारे ऐसे क्यों है ये धार ऐसा क्यों है मिर्ची लाल क्यों है हरी लिर्ची लाल कैसे होती है पहले हरी है मिल्ची पेर पर जार पर दिलाल हो गई आम पहले हरा है फिर पीला हो गया अज़ा तुछ के सवाल को पूछने वाला है या पूछने वाली है क्योंकि उसकी इंटेलिवेंसी उसको मजबूर करती है ये सब पूछने के लिए तो आप ही उसके पहले गुरु हैं माने आई बाबा तो उनको तो ये माहिती होनी ही चेहिए माहिती नहीं है तो उसको बोलिए कि मुझे अभी माहिती नहीं है मैं कल दो दिन बाद एक सब्सक्ता बाद तात्या जी से पूछूँगा फिर बताऊंगा या मेरे बाबा से पूछूँगा फिर बताऊंगा या मैं किसी प्रोफेसर से पूछूँगा फिर बताऊंगा तो इसमें आपका अफ्मान नहीं है उस बच्चे के लिए बहुत आज़त जो डाटना शुरूँ किया आप में तो बहुत अज़ती है किसी बच्चे को डाटने का आपको कोई अधिकार ने हैं क्योंकि बच्चा जो है वो आपका नहीं है वो भगवान का है आपको भगवान में निमित्थ बनाया उसका पालन कोशन करने के लिए ऐसा सूचे हैं और आप अपने को भागेशाली मानिये कि आपको निमित्थ बनाया ऐसे करोण लोग करप रहे हैं इश्वर ने उनको निमित्थ नहीं बनाया तो जिनके पास बेका या बेकी है वो अपने को सदभागेशाली समझे कि बगवान ने आपको मिनच के बना कर इसको भेजा अब इसका लालन पोशन करना आपका काम है बागी उसके मन की गुद्धी का समाधान करना आप किसी की मदद से करना अच्छा नहीं तो अकेले लेकिन समाधान चाहिए उसमें उसको डाट पश्कार को मिलते और एक पीसरी अबाद भावा दोनों को ध्यान रखिए कि बच्छे बच्पन में बड़े हो तो वो बहुत कुछ सीखते हैं अनुभव क रशे हैं यह वो उनका सबसे बड़ा अनुभव है उनका मूँ हर चीज को मूँ में जैने ज़़े क्योंकि उनको अनुभव करना मिट्टी को मूँ पानी को मुह में देगे, कुछ भी, संदाज पढ़िया उसको मुह में दे सकते, तो आपकी समस्या उनकी नहीं, उनको तो अनुवग करना है, तो उनको ज़्यादा हाथ मत पकड़िये, करने दीजे, जैसे कुछ बच्चे माठी खाते हैं, और आई बाबा पकड़ते हैं, माठी ही खाने की चीज है, क्योंकि इससे अच्छी दूसरी कोई चीज में है, माठी माने कैल्शियम का बंडा, माठी जो है न, इसमें भरपूर कैल्शियम, माठी में भरपूर आईरन है, तो बच्चे को माठी खाना है, क्योंकि कैल्शियम चाहिए, इसलिए वो माठी खा खाने दीजे, फिर आप बोलेंगे माती पोर्ट में जाएगी, कुछ नहीं होगा, उसके पोर्ट में बो कित्निया हैं, जो भगवाल में भेजी है, एक दांग फ्रेश है, पुरानी नहीं है, नहीं है, काम ज्यादा करती है, आप से ज्यादा उसकी किड्नी फिल्टर करती है, इसलिए पेट में पथर होने का सो ही चांस है, तो माती खाता है खाने दीजे, कुछ राथ ही खाएगा वो, पेस्ट करेगा, केल्शियम चाहिए, तो खाने दीजे, कई बच्चों को मैंने देखा, वीवार चाटते हैं जीट से, ऐसे-ऐसे, क्योंकि उसमें चूना लगा है उनको इंकेलिजेंसी है, चूनी में केल्शियम चाहिए, अब आप नूर्ख हैं, आप उसको फगर कैने नहीं, चाहिए, गंदा है, गंदा कुछ नहीं है, क्योंकि उसके जीटी जो लार है न, वो दुनिया में इत्ती फॉर्फुल है, हर वाइरस और वैक्तिरिया को इत्ती खरीर को लगाएगा, लगाने दीजिए, आप गंदा हो रहा है, गंदा किसके लिए हो रहा है, पानी तो है धोने के लिए, और साबुन भी है महाने के लिए, तो गंदा होने से क्यों रोक रहे हैं, माटी में जाने दीजिए, खेलने दीजिए, और शरीर उसको खोल के रखिए नंगा खरीर रखिए ताकि माटी में लोगपोट होता रहें तो माटी का कैल्शम एब्जॉर्ब हो शरीर के द्वारा मूं के द्वारा तो उसमें तंदुरुस्ती ज्यादा अच्छी होगी आपको मैं एक समाइची देता जो शहर के बच्चे होते न अपार्टमेंट में रहने वाले और जो गाओं के बच्चे हैं बिल्कुल नंदा बदन खेलने वाले दोनों की आप शक्ती अंदाजा लगाना चाहें तो लगाने शक्ती मने प्रतिकारक शक्ती रजिस्टेंश कोवर तो यह जो गाओं के बच्चे नंग्यों कर खेलते न माठी में इंकी रजिस्टेंश शहर के फ्लैट वालों की नक़न मत करे हैं बच्चे माठी में खेलमें खेलने जीगे फिर थोड़े बड़े होंगे, कुए में कूदेंगे, भिहर में जाएंगे, पानी में डूबेंगे, डूब में दीजे, आपका काम इतना है कि वो बिलकुल नीचे ना चले जाएं तो मिकालना है, बाकी कूट में दीजे, अनुवव उनको करने की, क्योंकि उनके अनुवव क करना चाहते हैं, उनको करने की, फिर आप कहते हैं, ये शैतानी करता है, आपके लिए जो शैतानी है, वो उसके सीखने का गोन है, हमारे घरों में बहुत बार हम शिकायत करते हैं, मेरा बेड़ा बहुत शैतान है, तो मैं पूछता हूँ, क्या करता है ये, तो कब तोड़ आपके दिल में धर्कन परती है 10 रुपए का नुक्सान हुआ 20 रुपए का नुक्सान हुआ ये 10-20 रुपए के नुक्सान में इतने आप लालच में हैं तो पैदा को क्यों आप उस बेटे को मत करते हम 20-20 रुपए के नुक्सान के लिए परेटा में एक कब तूप जाएगा, एक बशी तूप जाएगी, एक बशी तूप जाने दो, तूप तूप जाने दो, उसको experience होना चाहिए, बराबर उसको experience करने दो, आपका काम है बस इतना देखवाल करें, कि वो अपने को कोई बड़ी चोट ना लगाना, कब बशी तोड़ दिया, व खून निकला रहा, वहां रोपना है, वो अपना लुकसान ना करें, इतना भर करें, और घर में वो हर वस्तू को इधर से उधर फेकने ही वाला है, यहां से लाके इधर फेका, इधर से लाके उधर फेका, अब आप कहेंगे, यह मेरा काम बढ़ाता है, वो काम नहीं बढ़ उसको सब कुछ सीखना है, तो सीखने के लिए वो ये सब करता है। इसलिए आप ध्यान रखिए, वो शयतानी नहीं कर रहा है, वो सीख रहा है। और सीखने में जो प्रशनुस के समझ में नहीं आएंगे, वो आपको पूछेगा। और उनका समाधन आपको करना पड़ेगा। समाधन करने के लिए स्वाध्याय करना पड़ेगा। तो वो आब करें अगर 하나ி-बाबा बने हैं तो स्वाक्याय का समय सिर्फ अपने लिए नहीं तो अपने बेटों बेज़ुक्रिशें को ये कुछ और फ्पीतों बात है कभी भी किसी भी बच्चे को किसी भी परिस्थित्य किम depressed दाटना नहीं है मारना भी ने आप गोलेंगे कुछ भी गल्ती करें हाँ तो भी मारना में क्योंकि उसकी कोई भी गल्ती आपके मारने लायक में अब बहुत आई बावा मुझे कहते हैं हमको बहुत गुस्टा आता है तो गुस्टा आता है तो अपने को मारिए इसको मत मारे आप आई डावा बने हैं गुस्सा बहुत आता है बहुत लोगों को गुस्सा आता है कफ पकरती के जो लोग होते हैं उनको बहुत गुस्सा आता है तो अपने बच्चे पर भी आएगा तो उसको पत मारे ये मारना है तो अपने को मारे अपने तमा के मारे ये ख नहीं है आपको निमित मात रहें उसको बड़ा करने के लिए बाती तो सब इश्वर में तहे कर रखा है उसके लिए उसको क्या करना है भविश्च में कैसा होना